सत्युग में विदर्भनगरी में शेन जीत नामक राजा हुए वह रिश्यों के समान थे उन्ही के राज में एक क्रिशक सुमित्र था उसकी पत्नी जैश्री अत्यंद पती व्रता थी एक समय वर्शा रितु में जब उसकी पत्नी खेती के कामों में लगी हुई थी तो वह रजस्वला हो गई उसको रजस्वला होने का पता लग गया फिर भी वह घर के कामों में लगी रही कुछ समय बाद वह दोनों इस्त्री पुरुष अपनी अपनी आयू भोग कर मृत्यों को प्राप्त हुए जैश्री तो कुटिया बनी और सुमित्र को रजस्वला इस्त्री के संपर्क में आने के कारण बैल की योनी मिली क्योंकि रितु दोश के अतिरिक्त इन दोनों का कोई अपराद नहीं था इसी कारण इन दोनों को अपने पुर्व जनम का समस्त विवरण याद रहा ये दोनों कुतिया और बैल के रूप में उसी नगर में अपने बेटे सुचित्र के यहां रहने लगे धर्मात्म सुचित्र अपने अतिथियों का पुर्ण सत्कार करता था अपने पिता के श्राद के दिन उसने अपने घर में ब्रामनों को भोजन के लिए नाना प्रकार के भोजन बनवाए जब उसकी इस्त्री किसी काम के लिए रसोई से बाहर गई हुई थी तो एक सर्प ने रसोई की खीर के बरतन में विश्वमन कर दिया कुटिया की रूप में सुचित्र की मा कुछ दूर से देख रही थी पुत्र की बहु के आने पर उसने पुत्र को ब्रह्म हत्या के पाप से बचाने के लिए उस बरतन में मुह डाल दिया सुचित्र की पत्नी चंद्रवती से कुटिये का यह कृत्यत देखा न गया और उसने चूले में से जलती लकड़ी निकाल कर कुटिया को मारी विचारी कुटिया मार खाकर इधर उधर भागने लगी चौके में जो जूठन आदी बची रहती थी वह सब सुचित्र की बहु उस कुटिया को डाल देती थी लेकिन क्रोध के कारण उसने वह भी बाहर फिकवा दी सब खाने का समान फिकवा कर बरतन साफ करके दुबारा खाना बनाकर ब्राम्हनों को खिलाया रात्री के समय भूग से व्याकुल होकर वह कुटिया बैल के रूप में रह रहे अपने पूर्वपती के पास आकर बोली हे स्वामी आज तो मैं भूग से मरी जा रही हूँ वैसर तो मेरा पुत्र मुझे रोज खाने को देता है लेकिन आज मुझे कुछ नहीं मिला साप के विश्वाले खीर के बरतन को अने ब्रह्म हत्या के भाएस से चूकर उनके न खाने योग्य कर दिया था इसी कारण उसकी बहुने मुझे मारा और कुछ भी खाने को नहीं दिया तब वह बैल बोला हे भद्रे तेरे पापों के कारण तो मैं भी इस योनी में आ पड़ा हूँ और आज पोजा ढोते ढोते मेरी कमर तूट गई है आज मैं भी खेत में दिन भर हल से जुता रहा मेरे पुत्र ने आज मुझे में भोजन नहीं दिया और मुझे मारा भी बहुत मुझे इस प्रकार कर्ष्ट देकर उसने इस रात को निस्वल कर दिया अपने माता-पिता की इन बातों को सुचित्र सुन रहा था उसने उसी समय दोनों को भरपेट भोजन कराया और फिर उनके दुख से दुखी होकर वन की ओर चला गया वन में जाकर रिशियों से पूछा कि मेरे माता पिता किन कर्मों के कारण नीची योनियों को प्राप्त हुए हैं और अब किस प्रकार से इनको छुटकारा मिल सकता है तब रिशी बोले तुम इनकी मुक्ती के लिए पतनी सहित रिशी पंचमी का व्रत करो भाद्र पद महीने की शुक्ल पंचमी को मुक्षुद्ध करके मध्यान में नदी के पवित्र जल से स्नान करना और नय रेश्मी कपड़े पहन कर अरुन्धती शप्त रिशियों का जन व्रत किया उसके पूर्णे से माता पिता दोनों पशु योनियों से छूट गये इसलिए जो महिला शद्धा पुर्वक रिशी पंचमी का व्रत करती है वह समस्त संसारिक सुखों को भोग कर बैकुंट को प्राप्त करती है